Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. So इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही डिफिकल्ट Python टॉपिक कवर करेंगे जिसके बारे में बहुत लोगों ने मुझे पर्सनली मैसेज करके रिक्वेस्ट किया था। टॉपिक का नाम है Iterators. सो, अगर आपने थोड़ा भी Python प्रोग्रामिंग किया होगा तो आपको शायद इस टर्म के बारे में पता होगा कि iterator क्या होता है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं क्या करने वाला हूँ, मैं आपको एकदम स्क्रैच से Iterators का इंट्यूशन दूंगा। Iterators क्या होते हैं, उनकी क्या ज़रूरत है, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। और वीडियो के एंड में मैं आपको एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल दूंगा कि Iterators को आप कहाँ पे यूज़ करके अपना काम निकलवा सकते हो। Honestly it is a very important topic because इसके ऊपर Python में और बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं, ठीक है। टॉपिक थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है तो थोड़ा सा आपको हो सकता है एक से दो बार वीडियो को देखना पड़े, बट मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको एंड टू एंड समझ में आ जाए। सो हम लोग Iterators के बारे में पढ़ेंगे, आइटरेबल्स के बारे में पढ़ेंगे, हम सीखेंगे कि Python का for loop कैसे काम करता है। इनफैक्ट हम अपना खुद का Python for loop भी बनाएंगे इस वीडियो में। साथ ही साथ हम अपना खुद का एक डेटा टाइप बनाएंगे जो बिल्कुल रेंज फंक्शन की तरह बिहेव करेगा। सो, काफ़ी कुछ कवर होगा इस वीडियो में। I hope you are excited. Let's start the video.
So guys चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब वीडियो में मैं क्या करूंगा, सबसे पहले आपको तीन बहुत ही क्लोजली रिलेटेड टर्म्स के बारे में बताऊंगा। सबसे पहला टर्म है iteration, दूसरा है iterator और तीसरा है iterable। अब इन तीनों से रिलेटेड बहुत कंफ्यूजन रहती है लोगों को, तो हम सबसे पहले क्लियर करेंगे इन तीनों के बीच के डिफरेंसेस को, ठीक है। तो let's start with the most basic thing, iteration. So iteration is a general term for taking each item of something one after another. Any time you use a loop, explicit or implicit, to go over a group of items, that is iteration. So programming में I hope आपने अगर थोड़ा भी कोड किया है तो आपको पता होगा लूप्स क्या होते हैं और कैसे काम करते हैं। लूप्स हमें एक सीक्वेंस ऑफ डेटा पे iteration करके देते हैं, ठीक है। तो जब भी आप लूप्स यूज कर रहे हो तो आप क्या कर रहे हो, अगर आपके पास एक सीक्वेंस ऑफ डेटा है, आप एक एक करके उसके हर आइटम को निकाल रहे हो और उसके ऊपर कुछ ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हो, ठीक है। Let me give you one example. So मान लो हमारे पास Python में एक लिस्ट है जिसमें 1 2 3 है। अब अगर आप इसके ऊपर लूप चलाओगे लाइक दिस, तो आप एसेंशियली क्या कर रहे हो कि एक एक करके उसके आइटम्स को निकाल रहे हो और उसको प्रिंट कर रहे हो। इसी को iteration बोला जाता है, ये हम सबको पता है। अब हम अपना डिस्कशन आगे बढ़ाते हैं एंड लेट्स डिस्कस कि iterator क्या होता है।
So iterator is an object that allows the programmer to traverse through a sequence of data without having to store the entire data in the memory. ये बहुत ही एक्यूरेट डेफिनेशन है। सो iterator ही वो चीज है जिसकी वजह से iteration हो पाता है। Iterator ही वो चीज है जिसकी वजह से iteration हो पाता है। सो, जब आप लूप चला रहे हो तो इंटरनली एक iterator ऑब्जेक्ट होता है जो वन बाय वन आइटम्स को फेच करता है और लूप को देता है। ठीक है, ये आपको समझना है। अब जो सबसे बड़ी खासियत है iterator ऑब्जेक्ट की वो ये है कि उसको इस सीक्वेंस ऑफ डेटा पे ट्रैवर्स करने के लिए पूरे के पूरे डेटा को मेमोरी में लोड करने की जरूरत नहीं है। वो बहुत स्मार्टली अपना काम करता है। वो एक बार में एक डेटा को उठाता है, मेमोरी में लोड करता है, उसके ऊपर जो भी ऑपरेशन परफॉर्म करना है वो परफॉर्म होता है, उसको हटा देता है। फिर अगले को लोड करता है, अगले के ऊपर जो भी ऑपरेशन परफॉर्म करना है करता है और फिर हटा देता है। इस तरीके से वो एक बार में मेमोरी में सिर्फ एक ही चीज को रखता है। तो इससे हमारा जो मेमोरी है वो बहुत बचता है। अब इस पॉइंट को प्रूव करने के लिए मैं आपको एक छोटा सा डेमोन्स्ट्रेशन दिखाता हूं। मान लो हमें अपने यूजर को एक से लेके एक लाख तक जितने भी नंबर्स हैं हमें उनका मल्टीप्लिकेशन बाय टू दिखाना है। ठीक है, मुझे एक से लेके एक लाख तक हर नंबर को उठाना है, उसमें टू से मल्टीप्लाई करना है, रिजल्ट यूजर को दिखाना है। अब ये करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका ये है कि आप एक लिस्ट ले लो जिसमें आप एक से लेकर के एक लाख तक आइटम्स को स्टोर कर लो। ठीक है, ये रहा। उसके बाद आप क्या करो, लूप चलाओ फॉर आई इन एल और प्रिंट कर दो जो भी आई का वैल्यू है मल्टीप्लाइड बाय टू, और यूजर को ये दिख जाएगा। ठीक है, हमारा काम हो गया। There is only one problem. Problem ये है कि अगर आप सिस मॉड्यूल को कॉल करो और लिखो sys dot get size of और यहां पे आप एल को पास करो, तो ये आपको बाइट्स में बताएगा कि इस लिस्ट ने कितना मेमोरी ऑक्यूपाई किया हमारे रैम के अंदर। सो, एक काम करते हैं, थोड़ी देर के लिए हम इस लूप को बंद कर देते हैं एंड यू कैन सी इतना मेमोरी ऑक्यूपाई किया, इतना बाइट्स। सो, अगर आप इसको केबी में देखना चाहते हो तो एट से डिवाइड कर दो, और अगर आप एमबी में देखना चाहते हो तो सिक्सटी फोर से डिवाइड कर दो। तो कुछ वन थ्री सिक्स नाइन के अराउंड इसने खाया। ठीक है, I hope I am not doing a mistake, this is MB I guess, जो भी है, बट इतने, इतना मेमोरी खाया। अब यही सेम काम करने का दूसरा तरीका ये होता कि आप rather than using a list range function को यूज करते to generate numbers between one to one lakh.
और फिर आप ये कोड लिखते for i in x print i times two. अभी भी आउटपुट सेम आया, पर देखो इस बार डिफरेंस क्या है। इस बार डिफरेंस ये है कि जब आप ये सेम कोड को पकड़ो, मैं इसको भी प्रिंट कर देता हूं और मैं इसको भी प्रिंट कर देता हूं। यहां पर बस हम एल के बदले पास कर देंगे x. See, this is the difference. जब मैंने लिस्ट बनाया ना, तो मैंने एक साथ मेमोरी में एक लाख नंबर्स को स्टोर कर लिया और फिर एक एक करके उसको उठा करके टू से मल्टीप्लाई करके यूजर को रिजल्ट दिखाया। बट हमने मेमोरी में इतना स्पेस खाया। बट जब हमने सिर्फ रेंज फंक्शन को यूज किया तो रेंज फंक्शन ने क्या किया कि उसने पूरा का पूरा एक से लेके एक लाख तक सब कुछ को मेमोरी में स्टोर नहीं किया, उसने एक iterator बना दिया। और उस iterator का काम यह था कि जब वो पहली बार चला तो उसने सिर्फ वन को उठाया, मेमोरी में लेके आया और उसको टू से मल्टीप्लाई करके रिजल्ट दिखा दिया। फिर उसने वन को हटा दिया, फिर वो टू को मेमोरी में लेके आया, सेम ऑपरेशन, फिर थ्री को लेके आया, same operation and so on. So much so that कि अगर आप यहाँ पे एक करोड़ भी ले लो तो भी देखो डिफरेंस क्या है, अभी भी ये इतना ही मेमोरी खा रहा है, काम सेम हो रहा है, बट मेमोरी देखो आप इसमें कितना भी और बढ़ा दो मेमोरी नहीं बढ़ रहा। And that is the best part of an iterator. ये जो आखिरी लाइन है ना, यही आपको सबसे बड़ा रीजन देगी iterator पढ़ने का, कि जब आप iterator को यूज करते हो एक सीक्वेंस ऑफ डेटा को ट्रैवर्स करने के लिए, तो आपका iterator उस पूरे सीक्वेंस ऑफ डेटा को मेमोरी में लोड करता ही नहीं है, वो सिर्फ उतने को ही करता है जितने की उसको जरूरत है, विच इज वन आइटम। उसके ऊपर वो ऑपरेशन परफॉर्म करेगा और फिर उसको हटा देगा और फिर अगले को लोड करेगा। So this is a very very efficient way of traversing और लूपिंग थ्रू डेटा। ठीक है, तो आई होप आपको iterator का कॉन्सेप्ट समझ में आया और क्यों इतना इंपॉर्टेंट है ये समझ में आया। अब हम आगे बढ़ेंगे और अब हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही कंफ्यूजिंग टर्म जो पर्सनली मैंने जब पढ़ना स्टार्ट किया तो थोड़ा सा मुझे कंफ्यूजन हो रहा था। सो टर्म है iterable. अब मैं आपको समझाता हूं iterable क्या है और उसको iterator से कैसे डिफरेंस दिखाया जा सकता है। सो, बहुत सिंपल सी बात है, iterable is an object which one can iterate over. So अगर आप Python में फॉर दैट मैटर किसी और लैंग्वेज में भी किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर लूप चला करके एक एक करके उसके सारे आइटम्स को यूज कर सकते हो तो वो जो ऑब्जेक्ट है वो एक iterable है। सो, ऊपर वाला जो एग्जाम्पल है इसके हिसाब से ये लिस्ट एक iterable है क्योंकि आप इसके ऊपर लूप चला सकते हो। सिमिलरली ये रेंज ऑब्जेक्ट ये भी एक आइटरेट iterable है क्योंकि आप इसके ऊपर भी लूप चला सकते हो। तो बाय डेफिनेशन अगर आप किसी भी चीज के ऊपर अगर लूप चला सकते हो, मतलब आप एक एक करके उसके आइटम्स को निकाल सकते हो, तो वो iterable है। तो मैं एक बार समराइज करता हूं तीनों चीजों को। iteration क्या होता है? The process of traversing one by one of an object, one by one item of an object. अगर आपके पास एक ऑब्जेक्ट है, आप एक एक करके उसके सारे आइटम्स के ऊपर ट्रैवर्स कर पा रहे हो, इस प्रोसेस को iteration बोला जाता है। iterable क्या होता है? एक ऐसा ऑब्जेक्ट जिसके ऊपर आप iteration कर सको। Iterator क्या होता है? Iterator वो ऑब्जेक्ट है जिसके हेल्प से iteration होता है, iterator की वजह से iteration होता है। ठीक है, तो प्लीज इस पॉइंट पे एक बार वीडियो को पॉज कर लेना और खुद को समझा लो कि मुझे ये तीनों टर्म्स का डिफरेंस समझ में आ गया। अब अगर नहीं भी आया है, डोंट वरी, अभी वीडियो में हम लोग और डिटेल में डिस्कस करेंगे कि iterator और iterable में डिफरेंस क्या है। ठीक है, तो एक बहुत बड़ा डिफरेंस तो ये है कि जब आप iterable को यूज करते हो तो iterable आपको एक iterator देता है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान से देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, iterable generates an iterator when passed to an iter method. Let me give you one example, ध्यान से देखना। सो मान लो हमारे पास एक लिस्ट है जिसमें वन टू थ्री स्टोर्ड है। अब ये टाइप अगर आप निकालो तो ये आपको देगा एल लिस्ट, ठीक है। तो ये एल जो है ना इज एन iterable, ठीक है, iterable. अब आप इस iterable के अंदर से एक iterator को एक्सट्रैक्ट कर सकते हो अगर आप ये कोड लिखो। अगर आप iter फंक्शन के अंदर एल को डालो तो जो चीज आपको मिलती है वो एक iterator होती है, ठीक है। अगर आप इस चीज का टाइप निकालो तो now this is a list iterator. तो समझना एल क्या है, मैंने यहां पे लिख दिया L is an iterable, but iter of L क्या है, दिस इज एन iterator. ये कॉन्सेप्ट सबसे पहले हम समझ गए, ठीक है। अब डिस्कस करते हैं कुछ पॉइंट्स जो आपको याद रखने हैं। So every iterator is also an iterable.
Point number two, not all iterables are iterators. I know this is very confusing. पहले सेकेंड पॉइंट पे फोकस करते हैं कि not all iterables are iterators. ध्यान से देखना, यहां पर आप एग्जांपल लो, आप एल के ऊपर लूप चला सकते हो, इसके ऊपर iteration कर सकते हो, तो इसका मतलब ये iterable तो है, बट ये iterator नहीं है। Iterator क्यों नहीं है? क्योंकि iterator का एक ये बहुत बड़ा क्राइटेरिया है कि उसको पूरी की पूरी चीज को एक साथ मेमोरी में लोड करने की जरूरत नहीं है। बट लिस्ट में आप नोटिस करो कि आप जब लिस्ट बनाते हो तो आप सारे आइटम्स को एक साथ मेमोरी में लोड करते हो, तो जो लिस्ट है वो iterable है बट iterator नहीं है। ठीक है, तो पॉइंट नंबर टू हमने समझा। पॉइंट नंबर वन ये है कि जो iterator ऑब्जेक्ट होता है वो खुद भी iterable होता है, मतलब आप iterator के ऊपर भी लूप चला सकते हो, iterator के ऊपर भी iteration किया जा सकता है, दैट इज वाई वो iterable है। I know ये बहुत ही कंफ्यूजिंग साउंड कर रहा है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है इस पूरी चीज में कि इन लोगों ने नाम बहुत सिमिलर रखे हैं, थोड़ा उनको कुछ अलग रखना चाहिए था। ठीक है, अभी क्या हो रहा है कि iterator, iterable, iteration गाना गाने से क्या हो रहा है कि थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है। I am trying really hard कि आपको समझ में आए, आई रियली होप आपको कंफ्यूजन नहीं हो रहा है। ठीक है, ये दो पॉइंट्स हमें याद रखने पड़ेंगे, ऑल्दो मैं आपको कुछ और एग्जाम्पल्स दूंगा समझाने के लिए। अब ध्यान से देखो, कैसे पता चलेगा कि कोई चीज iterable है और कैसे पता चलेगा कि कोई चीज iterator है। ठीक है, ध्यान से देखो, iterable है या नहीं कोई चीज, ये पता करने का एक बहुत सिंपल तरीका है कि उसके अंदर iter फंक्शन है कि नहीं, ये आपको खोजना है। मान लो मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है, इंटीजर ऑब्जेक्ट। अब कोई मुझसे पूछ ले कि बताओ भाई ये iterable है कि नहीं, तो इस सवाल का सिंपल सा आंसर ये होगा कि अगर आप इसके ऊपर लूप चला सकते हो तो फिर वो iterable है, अगर आप लूप नहीं चला सकते तो iterable नहीं है। लेट मी शो यू. अगर मैं लिखूं for i in a print i, देखो यहाँ पे लिख रहा है int object is not iterable, क्योंकि आप इसके ऊपर लूप नहीं चला सकते। अब इससे भी एक तगड़ा तरीका है ये पता करने का कि कोई ऑब्जेक्ट Python में iterable है कि नहीं, लूप चलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखो दूसरा तरीका क्या है कि आप dir फंक्शन को यूज करो, आप dir फंक्शन को यूज करो और उसके अंदर a को डाल दो। अब अगर आपको यहां पर इसके अंदर खूब सारे मैजिक मेथड्स दिखाई देंगे, डंडर मेथड्स दिखाई देंगे, वहां पे अगर आपको iter I T E R method दिखाई दे तो फिर वो चीज iterable बन जाएगी, अगर नहीं दिखाई दे तो वो चीज iterable नहीं है। जैसे कि यहां पर आप खोजो कहीं भी iter मेथड नहीं है। एक सेकेंड एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूं।
सेकेंड एग्जाम्पल है एक टपल जिसमें वन टू थ्री है। अब मुझे पता करना है कि ये टपल iterable है कि नहीं, तो एक तरीका तो है लूप चला के देख लो। दूसरा तरीका क्या है कि आप dir में टी को डाल दो और खोजो कि आइटर है कि नहीं। अगर आइटर है तो फिर ये टपल क्या है, दिस इज एन iterable. एक और एग्जांपल लेते हैं, लेट्स टेक अ सेट, ठीक है, और यहां पर भी अगर आप नोटिस करो तो आइटर है। लेट्स टेक अ डिक्शनरी, वन का वैल्यू टू, थ्री का value four, and you can see यहां भी आइटर है। तो हमने क्या डिस्कस किया कि कोई अगर आपसे पूछ ले कोई ऑब्जेक्ट दिखा के Python में कि बताओ भाई ये iterable है कि नहीं, तो उसको पता करने के दो तरीके हैं। पहला, for loop चला के देख लो, अगर लूप चल जाता है तो iterable है, लूप नहीं चलता है तो iterable नहीं है। दूसरा तरीका क्या है कि dir फंक्शन को चला लो, अंदर अगर iter फंक्शन दिख जाए तो iterable है, अगर नहीं दिखे तो iterable नहीं है। ये तरीका है पता करने का कि कोई ऑब्जेक्ट iterable है या नहीं। अब हम डिस्कस करेंगे कि कैसे पता चलता है कि कोई ऑब्जेक्ट iterator है कि नहीं, ठीक है। अब देखो, कोई चीज iterator है कि नहीं ये पता करने का एक ही तरीका है कि आप उसके ऊपर dir चलाओ, और dir चलाने के बाद अगर आपको अंदर iter एंड नेक्स्ट ये दोनों फंक्शंस दिखाई दे रहे हैं तो वो iterator है। Let me give you an example. जैसे कि फिर से हम एग्जांपल ले रहे हैं लिस्ट का, हमारे पास ये लिस्ट है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे dir l, इसको हमने रन किया तो इसके अंदर आइटर तो है, बट आप खोजो यहाँ पे कहीं भी नेक्स्ट नहीं है। तो इससे क्या प्रूव हुआ कि L is not an iterator. थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक चीज बताई थी, वो चीज मैंने ये बताई थी कि आप क्या कर सकते हो कि आप एक iterable से उसका iterator जनरेट कर सकते हो यूजिंग द iter मेथड। मैंने यहाँ पे आपको करके भी दिखाया था। तो मैं क्या करता हूं, एक काम करता हूं, यहां पे इस जगह पे I will write iter of L, this will give me the iterator of L. और अब मैं अगर इसके ऊपर dir चलाऊं तो यू वुड सी कि इसके अंदर आइटर भी है और इसके अंदर नेक्स्ट भी है। दिस प्रूव्स कि ये जो चीज है, ये जो चीज है, इसको हम एक वेरिएबल में स्टोर कर लेते हैं, let's call it iter of L. ये जो चीज है ये एक iterator है, this thing is an iterator.
तो अभी तक हमारा डिस्कशन सिर्फ इतना हुआ है कि iteration क्या होता है, iterable क्या होता है, iterator क्या होता है। उसके बाद हमने ये सीखा कि हर iterable iterator नहीं होता, बट हर iterator iterable होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि iterator फंक्शन के अंदर आइटर भी है, नेक्स्ट भी है। ठीक है, मैंने आपको ये भी बताया कि कैसे पता चलेगा कि कोई चीज iterable है कि नहीं। अगर उसके डीआईआर के अंदर आइटर है तो वो iterable है। और कैसे पता चलेगा कि कोई चीज iterator है कि नहीं? अगर उसके अंदर आइटर भी है और नेक्स्ट भी है तो वो एक iterator है। ठीक है, सो आई होप आपको यहां तक चीजें थोड़ी क्लियर हो गई। ठीक है, अब हम लोग अपना डिस्कशन थोड़ा आगे बढ़ाएंगे और मैं आपको दिखाऊंगा, इनफैक्ट मैं आपको बहुत अच्छे से समझाऊंगा कि लूप कैसे काम करता है, स्पेशली for loop. ठीक है, इनफैक्ट हम उसको इतने अच्छे से समझेंगे कि हम अपना खुद का for loop बनाएंगे। सो ध्यान से देखो, जब मैं ये कोड लिखता हूं तो होता क्या है। जब मैंने ये कोड लिखा तो कैसे Python ऑटोमेटिकली एक एक करके सारे आइटम्स को उठा के ला रहा है और प्रिंट करता जा रहा है। हमें ये चीज सीखनी है। ठीक है, क्योंकि मुझे याद है जब मैंने Python का for loop सीखा था ना, आई वाज वेरी इंप्रेस्ड। मुझे लगा यार कैसे इन्होंने इतना बढ़िया लूप बनाया है जिसमें ना कोई इंक्रीमेंट है, ना कोई कंडीशन है टर्मिनेट होने की, बस एक छोटा सा बहुत ही सिंपल सा सिंटेक्स है जिससे आप लिस्ट के ऊपर भी आइटरेट कर जा रहे हो, आप टपल के ऊपर भी आइटरेट कर जा रहे हो, आप सेट के ऊपर भी आइटरेट कर जा रहे हो, आप डिक्शनरी के ऊपर भी आइटरेट कर जा रहे हो। आई वाज सो इम्प्रेस्ड, मेरे को समझना था कि इसका लूप काम कैसे करता है। तो अब मैं एकदम आपको स्टेप बाय स्टेप तरीके से समझाता हूं कि Python का for loop काम कैसे करता है। ठीक है, एंड ट्रस्ट मी, ये सीखने के बाद आपको बहुत अंडरस्टैंडिंग मिलेगा। सो देखो होता क्या है। सबसे पहले आपके पास एक iterable होना चाहिए, एक ऐसी चीज होनी चाहिए जिसके ऊपर आप लूप चला सकते हो। तो जैसे ही आप ये सिंटेक्स लिखते हो तो यहां पे Python दो काम करता है। स्टेप वन में वो क्या करता है, इट फेचेस द iterator. सबसे पहले वो क्या करता है, iterator को फेच करता है। फेच कैसे करता है? बहुत सिंपल है, यूजिंग द आइटर फंक्शन। ये देखो, लेट्स से हम इसको एक वेरिएबल में स्टोर कर लेते हैं, आइटर ऑफ नम। अब स्टेप वन हो गया। अब स्टेप टू में क्या करता है Python कि iterator को यूज करते करते वो नेक्स्ट फंक्शन को कॉल करता है। सो, हर iterator के अंदर नेक्स्ट फंक्शन है, तो ये नेक्स्ट फंक्शन हमेशा क्या करता है कि आपको आपके iterator का स्टेट बताता है कि अभी आप कौन से आइटम के ऊपर हो। जैसे अभी हम शुरू कर रहे हैं तो आप जीरोथ आइटम के ऊपर हो, तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको नेक्स्ट फंक्शन को कॉल करना है।
और यहाँ पे लिखना है आइटर नम। ये क्या करेगा, ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा कि अभी आप जीरोथ आइटम पे हो और वो आपको प्रिंट करके दे देगा वन। अब अगर आप फिर से लिखो नेक्स्ट ऑफ आइटर नम, अब वो टू को प्रिंट कर रहा है सेकेंड वाली लाइन को। और अब अगर आप लिखो नेक्स्ट ऑफ आइटर नम तो वो थ्री को प्रिंट कर रहा है। और अब अगर आप फोर्थ टाइम लिखो नेक्स्ट आइटर नम तो अब वो एक एरर थ्रो कर रहा है स्टॉप iteration एक्सेप्शन, क्योंकि हमारे पास तीन ही आइटम्स हैं। So this is what this is what is happening behind the scenes जब आप ये कोड रन कर रहे हो। बिहाइंड द सीन्स लूप क्या कर रहा है, सबसे पहले आपके iterable से iterator फेच कर रहा है यूजिंग द आइटर फंक्शन, और उसके बाद नेक्स्ट को बार बार कॉल करके सारे के सारे आइटम्स को प्रिंट कर रहा है अनटिल उसको ये एरर नहीं दिखाई देता। सो, यही है अपना पूरा लॉजिक for loop का। अब मैं क्या करता हूँ, ये चीज अगर आपको समझ में आ गई है, मैं आपको एक खुद का for loop बना के दिखाता हूँ। सो, ध्यान से देखना, मैं एक फंक्शन बना रहा हूँ, मेरा खुद का for loop. इसको एक iterable मिलेगा, ठीक है, एक iterable, एक ऐसी चीज जिसके ऊपर आप iteration कर सकते हो। खुद सोचो, सबसे पहले आप क्या करोगे, सबसे पहले आप उससे iterator को फेच करोगे यूजिंग द आइटर फंक्शन, ठीक है। अब आप क्या करोगे, एक लूप चलाओगे वाइल ट्रू, ये लूप फॉरएवर चलेगा। अब इस लूप के अंदर आप क्या करोगे, आप ट्राई कैच लिखोगे, try catch, sorry try except होता है Python में, थोड़ा जावा की आदत है मुझे। सो ट्राई के अंदर आपका कोड बहुत ही सिंपल है, आप प्रिंट करोगे नेक्स्ट आइटम ऑफ iterator, और एक्सेप्ट में अगर आपको मिलता है स्टॉप iteration वाला एरर तो आप ब्रेक करके बाहर निकल जाओगे अपने इस इनफाइनाइट लूप से। And that's the code guys. Let me show you. What I will do is I will create two three things. Let's say A एक लिस्ट है, बी एक रेंज फंक्शन है जिसमें एक से ग्यारह तक दे रहा हूं, सी एक टपल है, डी एक लेट्स से सेट है, और ई एक डिक्शनरी है, जीरो का वैल्यू वन, वन का वैल्यू वन। अब देखना, मैं अपना फंक्शन चला रहा हूं, मेरा खुद का for loop. और यहाँ पे मैं देखो जब मैं ए को डाल रहा हूँ ए प्रिंट हो गया, जब मैं बी को डाल रहा हूँ बी प्रिंट हो गया, जब मैं सी को डाल रहा हूँ सी प्रिंट हो गया, जब मैं डी को डाल रहा हूँ डी भी प्रिंट हो गया, और जब मैं ई को डाल रहा हूँ तो मेरे दोनों कीज भी प्रिंट हो गए। एंड यू कैन सी हमने अपना खुद का for loop बनाया। ठीक है, तो आई होप आपको अभी तक का सब कुछ डिस्कशन समझ में आ रहा है। हमने iteration, iterable, iterator के बीच का डिफरेंस देखा, हमने आइटर फंक्शन और नेक्स्ट फंक्शन का काम समझा, फिर हमने समझा कि लूप्स किस तरीके से आइटरेबल्स के ऊपर आइटरेट करते हैं, और हमने अपना खुद का for loop बनाया। अब मैं आपको एक थोड़ा सा Confusing point थोड़ा डिटेल में डिस्कस करके बताऊंगा। सो चलो गाइस, Confusing point क्या है मैं आपको थोड़ा डिटेल में समझाने का ट्राई करता हूँ। सो इफ यू रिमेंबर, मैंने आपको थोड़ी देर पहले बोला कि जब आप iterable के ऊपर आइटर फंक्शन चलाते हो तो आपको एक iterator मिलता है, जैसे कि स्क्रीन पे नम है जो कि एक लिस्ट है, जो कि एक iterable है। अब अगर आप इसके ऊपर आइटर फंक्शन चलाओ तो आपको एक iterator मिलता है। बाय द वे, आप इस नम के ऊपर आइटर फंक्शन इसीलिए चला पा रहे हो क्योंकि जब आप dir करते हो तो आपको यहाँ पे आइटर मैजिक मेथड है, जिसकी वजह से आप क्या कर पा रहे हो, आई नम के ऊपर ये आइटर फंक्शन चला पा रहे हो। जैसे ही आप इसको चलाते हो तो आपको एक iterator ऑब्जेक्ट मिलता है। अब जब आपने dir of iter object चलाया तो यहाँ पे मैंने आपको बोला कि कोई भी चीज iterator तभी है जब उसके अंदर नेक्स्ट है, बट साथ ही साथ आइटर भी है। इसका मतलब आप एक काम कर सकते हो कि आप इस iterator ऑब्जेक्ट के ऊपर भी आइटर चला सकते हो। और ये देखो गाइस, यहाँ पे क्या हो रहा है कि फिर से जब आपने iterator के ऊपर आइटर चलाया तो वो iterator भी आपको पलट के एक iterator दे रहा है। अब यही Confusing point है कि ये कौन सा iterator आ गया। अब ध्यान से देखो मैं क्या करूंगा, मैं थोड़ा पीछे जाऊंगा और सबसे पहले आई विल शो यू कि जब हमने नम के ऊपर आइटर चलाया था और जो हमें iterator ऑब्जेक्ट मिला था उसका एड्रेस क्या है। You can see this is the address. इसको हम लोग प्रिंट कर लेते हैं और इसको हम बुला सकते हैं एड्रेस ऑफ iterator 1, जो हमें iterable से मिला। ठीक है, अब मैंने क्या किया, मैंने आइटर ऑब्जेक्ट 2 बनाया जो मुझे कैसे मिला, आइटर ऑफ आइटर ऑब्जेक्ट से। और अब मैं क्या कर रहा हूं, कॉपी करके इस कोड को पेस्ट कर रहा हूं और यहां पे डाल रहा हूं 2 और यहां पे मैं डाल रहा हूं आइटर ऑब्जेक्ट 2। और ये देखो गाइस, यहां पर आपको एक कॉन्सेप्ट समझना है जो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है कि जब आप iterable के ऊपर आइटर चलाते हो तो आपको एक iterator मिलता है, बट जब आप iterator के ऊपर फिर से आइटर चलाते हो तो आपको एक दूसरा iterator मिलता है। अब ये कोई नया iterator नहीं है, ये वो खुद है। ये आपको समझना है। ये बहुत ही Confusing point है जो बहुत लोग मिस कर जाते हैं कि iterator के ऊपर आइटर चलाने से जो iterator आपको मिलता है वो वो खुद ही होता है। ठीक है, आई आई नो ये कंफ्यूजिंग है, बट आई होप इस डेमोन्स्ट्रेशन के बाद आपको समझ में आ रही है बात। ठीक है, अब बस हम एक लास्ट काम करेंगे। हम खुद से ये सवाल पूछ सकते हैं कि भाई इतना iterator और iterable पढ़ा, इसका फायदा क्या है, कहाँ काम आएगा ये लॉजिक। देखो सबसे ज्यादा ये कहाँ पे काम आएगा कि मान लो आप अपना खुद का एक ऑब्जेक्ट बना रहे हो, ठीक है, अब उस ऑब्जेक्ट में आपको iteration का फीचर डालना है, आप चाहते हो कि उस ऑब्जेक्ट के ऊपर लूप चल सके, तो वो फीचर ऐड करने के लिए आपको इन सब चीजों का नॉलेज होना चाहिए, अदरवाइज आप वो काम नहीं करवा पाओगे, आप लूपिंग नहीं करवा पाओगे। तो मैं क्या करूंगा, मैं अभी आपके सामने एक डेटा टाइप बनाऊंगा, या आप बोल सकते हो एक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा, और वो ऑब्जेक्ट बिल्कुल कैसे बिहेव करेगा, जैसे रेंज फंक्शन करता है, सेम टू सेम। ठीक है, सो ध्यान से देखो कैसे करना है हमें, बहुत ही सिंपल है। हमें क्या करना है, सबसे पहले एक क्लास बनानी है। हम एक क्लास बनाएंगे, इनफैक्ट हम दो क्लासेस बनाएंगे। एक का नाम होगा मेरा रेंज, और ये फंक्शन नहीं है, ये क्लास है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे डेफ मेरा रेंज। ठीक है, फिलहाल मुझे नहीं पता यहाँ पे कोड क्या है, तो मैंने पास लिख दिया। और मैं एक और चीज बनाऊंगा, मेरा रेंज का iterator. ठीक है, तो ये जो क्लास है ये iterable होगी और ये जो क्लास है वो iterator होगी। ठीक है, अब देखो जब भी आप रेंज फंक्शन को कॉल करते हो आप दो इनपुट्स देते हो, स्टार्टिंग और एंडिंग। तो मैं क्या कर रहा हूं, मैं यहाँ पे लिख रहा हूं डेफ इनिट, मैं मैजिक मेथड्स ऐड कर रहा हूं, सेल्फ स्टार्ट एंड, और यहाँ पे मैं दो वेरिएबल्स बना रहा हूँ। स्टार्ट के अंदर मैं जो भी यूजर दे रहा है वो डाल दे रहा हूँ, और एंड के अंदर जो भी यूजर दे रहा है वो डाल दे रहा हूँ। अब एक चीज हमें और पता है कि कोई भी iterable जो होता है उसमें आइटर मैजिक मेथड होना चाहिए, तो हम यहाँ पे आइटर मैजिक मेथड डाल रहे हैं। ठीक है, अब आपको भी पता है जैसे ही मेरा रेंज को आप लूप में डालोगे तो लूप क्या करेगा, सबसे पहले आइटर से इस क्लास का iterator को मांगेगा। तो मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पे सिंपली रिटर्न कर दूंगा मेरा रेंज का iterator ऑब्जेक्ट।
ठीक है, और इतना करने के बाद मेरा काम यहाँ पे हो गया। अब यहाँ पे कंट्रोल आता है मेरा रेंज Iterator के पास। मेरा रेंज Iterator का काम है कि जो स्टार्टिंग और एंडिंग नंबर है उसके बीच में लूप चला करके मतलब एक एक नंबर को जनरेट करना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एक कंस्ट्रक्टर, क्योंकि कंस्ट्रक्टर तो होगा ही क्लास में, और कुछ रिसीव करेगा ये, फिलहाल मुझे आइडिया नहीं है क्या। और अब मुझे ये भी पता है कि Iterator के अंदर भी एक आइटर होना चाहिए, तो मैंने यहाँ पे भी ये लिख दिया। ऑल्सो अभी मुझे नहीं पता यहाँ पे क्या लिखना है। और लास्टली मुझे ये भी पता है कि एक नेक्स्ट भी होना चाहिए, तो मैंने एक नेक्स्ट भी लिख दिया जिसके अंदर का लॉजिक अभी मुझे नहीं पता। अब देखो, एक चीज बहुत सिंपल है, हमें पता है कि जब आप Iterator के ऊपर आइटर चलाते हो तो वो क्या करता है, वो खुद को ही रिटर्न कर देता है। तो मैं यहाँ पे सिंपली क्या कर दूंगा, मैं लिख दूंगा रिटर्न सेल्फ, खुद को ही रिटर्न कर दो। तो एक फंक्शन तो हमने हैंडल कर लिया। अब है नेक्स्ट, नेक्स्ट ही हमारा मेन फंक्शन है। अब इसका काम क्या है कि ये एक एक करके आइटम को उठाएगा और इंक्रीमेंट करता जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए हमें ये पता होना चाहिए कि स्टार्टिंग पॉइंट क्या है और एंडिंग पॉइंट क्या है। बट प्रॉब्लम ये है कि स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट हमें इस क्लास में पता है और हमें चाहिए है इस क्लास में। तो हम क्या करेंगे, जब हम इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाएंगे, इस क्लास का जब हम ऑब्जेक्ट बनाएंगे इस क्लास में, तो हम यहां से सेल्फ पास कर देंगे। सेल्फ क्या है, मेरा रेंज का ऑब्जेक्ट, और मेरा रेंज का जो ऑब्जेक्ट है उसके पास स्टार्टिंग भी है, उसके पास एंडिंग भी है। और जब ये कंस्ट्रक्टर को कॉल किया जाएगा इस स्टेटमेंट से, मैं उसको रिसीव कर लूंगा यहां पर by the name of iterable object. इस iterable ऑब्जेक्ट में स्टार्ट भी होगा, एंड भी होगा, ठीक है। और एक काम करते हैं, सेल्फ डॉट iterable में इसको स्टोर कर लेते हैं जो भी मेरा iterable ऑब्जेक्ट है, ठीक है। और अब यहां से कोड बहुत सिंपल है। मुझे क्या करना है, मुझे सिंपल सा कोड लिखना है कि if self dot iterable dot start is greater than equal to self dot iterable dot end, अगर स्टार्टिंग एंड से बड़ा या बराबर हो गया तो मैं रेज कर दूंगा स्टॉप iteration एक्सेप्शन, एरर आ जाएगा। और अगर ये सब नहीं हो रहा है तो मैं सिंपली क्या करूंगा, मैं लिखूंगा करंट जिसका वैल्यू हो जाएगा सेल्फ डॉट iterable डॉट स्टार्ट, पहली वैल्यू। अब मैं क्या करूंगा, सेल्फ डॉट iterable डॉट स्टार्ट को एक से बढ़ा दूंगा और सिंपली रिटर्न कर दूंगा जो भी करंट वैल्यू है। And that's my code guys, this is my code.
अब मुझे कुछ नहीं करना, मुझे बस मेरा रेंज का एक ऑब्जेक्ट बनाना है। सो, मेरा रेंज का ऑब्जेक्ट ये रहा, या सिंपली मैं ये लिख सकता हूँ फॉर आई इन मेरा रेंज एक से लेके ग्यारह print I and this is the output. ये बिल्कुल वैसे ही बिहेव कर रहा है जैसे रेंज करता, ठीक है। तो ये iterable क्लास है और ये iterator क्लास है, ठीक है। सो अगर आप इसका ऑब्जेक्ट बना लो, लेट्स से आपने ये लिखा x is equal to मेरा रेंज एक से ग्यारह, तो अगर आप इसका टाइप निकालो तो ये मेरा रेंज का ऑब्जेक्ट है, ये iterable ऑब्जेक्ट है। बट अगर आप आइटर ऑफ एक्स निकालो तो ये रेंज, मेरा रेंज का iterator ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो आई होप ये सारे कॉन्सेप्ट्स आपको समझ में आए। अगर नहीं आए तो एक रिक्वेस्ट है मेरा आपसे, प्लीज़ इस वीडियो को फिर से देखो और साथ में कोड करो। कोड करने से आपको समझ में आ जाएगा। अब एक लास्ट चीज़ मुझे आपके साथ डिस्कस करनी है, वो ये है कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो हमने पढ़ा इसका एप्लीकेशन क्या है, किस एप्लीकेशन एरिया में आप इसको यूज कर सकते हो, ठीक है, और वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
सो गाइज हमने बना के तो देख लिया आ, सब कुछ। आई होप आपको थोड़ा बहुत समझ में भी आया होगा। अब I know आपके दिमाग में एक सवाल उठ रहा होगा कि ठीक है, काफ़ी डिफिकल्ट था बट समझ में आ गया, बट इसका यूज़ क्या है, कहाँ यूज़ हो सकता है ये। तो जैसा कि मैंने आपको बोला, iterator एक ऐसा टेक्निक है जिसको यूज़ करके आप एक स्ट्रीम ऑफ डेटा को वन बाय वन कुछ भी उसके ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हो without loading the entire data in the memory. यही इसका सबसे बड़ा फायदा है। सो सिंस मैं Machine Learning बैकग्राउंड से हूँ, I can just give you one example जो मेरे दिमाग में आया। जैसे लेट्स से आप डीप लर्निंग पे काम कर रहे हो और आपको uh, बहुत सारे इमेज डेटा के ऊपर काम था। अब आपके पास जो इमेजेस थे वो लेट्स से बीस जी बी के थे, ठीक है। आपको क्या करना है, उन सारे इमेजेस को first of all NumPy arrays में कन्वर्ट करना है और उसके ऊपर फिर कुछ ऑपरेशन लगाना है। नाउ इमेजिन अगर आपके पास जो रैम है वो सिर्फ एट जी बी है, तो आप कैसे उन सारे डेटा को लोड करोगे मेमोरी में और कैसे आप उससे नमपाई एरे एक्सट्रैक्ट करोगे? It is not possible. But अगर आप एक iterator यूज़ करो तो आप ये काम कर सकते हो। Iterator क्या करेगा, उस स्ट्रीम ऑफ डेटा को उठाएगा, एक एक करके मेमोरी में लोड करेगा, उसका नमपाई एरे एक्सट्रैक्ट करेगा और आपको अगला इमेज दे देगा, ठीक है। तो कभी भी अगर आप Machine Learning या data science में फंसते हो बहुत बड़े डेटा के ऊपर, आप Iterators को यूज़ करके ऐसे डेटा टाइप्स बना सकते हो जो कितने भी बड़े डेटा को हैंडल कर सकता है, because iterator at one point memory में सिर्फ एक ही आइटम को रखता है और वही उसका सबसे बड़ा बेनिफिट है। तो आई होप मैं आपको थोड़ा इंट्यूशन दे पाया कि ये कहाँ पे यूज़ होता है। इनफैक्ट अगर आपने केराज लाइब्रेरी में काम किया होगा तो वहाँ पे इमेज डेटा जनरेटर्स होते हैं जो बिल्कुल Iterators ही होते हैं और बिल्कुल वही फीचर वही इंप्लीमेंटेशन रखते हैं, ठीक है।
अब एक लास्ट चीज़, आई नो जब मैंने ये वीडियो शूट किया तो जब मैंने क्लासेस बनाई होंगी माई रेंज वाली, तो आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट लगा होगा कि यार बहुत ही भारी सा लग रहा है ये। तो उसी चीज़ को सिंप्लीफाई करने का एक तरीका है Python में जिसको हम जनरेटर्स बोलते हैं। तो जनरेटर्स क्या होते हैं, वो बहुत ही काइंड ऑफ एफिशिएंट तरीका है Iterators बनाने का। तो next video will be all about generators, जहाँ पे मैं जनरेटर यूज़ करके आपको iterator बनाना सिखाऊंगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। If so please do like the video and please subscribe my channel. Thanks for watching my video. Bye.